Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Friends, आज हम आपके लिए डिज़ाइनर kaftan kurti की cutting और stitching लेकर आए हैं बहुत ही ईजी वे में। तो फ्रेंड, वीडियो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर हमने 0.75 मीटर नेट फैब्रिक लिया है और 0.75 मीटर कॉटन फैब्रिक लिया है अंदर वाली कुर्ती के लिए। तो सबसे पहले हम लाइनिंग की कटिंग करेंगे। तो यहाँ पर ये हमने डबल कपड़ा लिया है, ये देखिए, इसको हम एक बार और फोल्ड कर देंगे इस तरह से। ऊपर की साइड हम एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। तो यहाँ से हम लंबाई के लिए निशान लगाएंगे। लंबाई के लिए हमने यहाँ पर 30 इंच पर निशान लगाया है। यहाँ पर भी हम लाइन ड्रॉ कर देंगे। शोल्डर हमने 5 इंच रखे हैं और आर्मोल भी हमने 5 इंच रखे हैं। वेस्ट के लिए हमने यहाँ 11 इंच पर निशान लगाया है और हिप के लिए हमने 16 इंच पर निशान लगाया है। तो आपको इस तरीके से निशान लगा लेने हैं और यहाँ पर लाइन ड्रॉ कर लेनी है। चेस्ट हमारा 28 इंच है, तो हमने यहाँ पर 1/4 भाग 7 पर निशान लगाया है। वेस्ट हमने 6.5 रखा है और इसी तरह से हिप के लिए हमने 7 इंच पर निशान लगाया है। तो तीनों पॉइंट को मिलाते हुए यहाँ पर हम लाइन ड्रॉ कर लेंगे इस तरह से स्केल की हेल्प से। दामन हमारा 16 इंच है, तो हमने यहाँ पर 8 इंच पर निशान लगाया है। तो यहाँ पर भी हम एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे इस तरह से। अब करीब 1.5 इंच का मार्जिन रखते हुए हम एक और लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अब हमें यहाँ पर आर्मोल की शेप दे देनी है इस तरह से। ये देखिए, इस तरीके से आपको आर्मोल की शेप दे देनी है। अब हमको यहाँ पर नेक की कटिंग करनी है। तो 3 इंच हमने गहराई रखी है नेक के लिए और 3 इंच हमने चौड़ाई रखी है। तो इस तरीके से हमने यहाँ राउंड देते हुए नेक के लिए निशान लगा लिया है। अब हम कुर्ती की कटिंग कर लेंगे इस तरह से। नीचे पर भी हमने मार्जिन छोड़ते हुए कटिंग की है। ये देखिए, ये हमने फोल्डिंग के लिए इतना छोड़ा है। अब हमें इस तरीके से ओपन कर लेना है कुर्ती को। अब हम यहाँ पर सबसे पहले कंधियाँ ज्वाइन कर लेंगे। यहाँ पर आपको सिलाई लगा लेनी है। तो ये देखिए, हमने कंधियों पर सिलाई लगा ली है। अब हमें इस तरीके से ओपन करके रखना है कुर्ती को इस तरीके से। अब हम यहाँ आर्मोल पर हम पट्टी लगाकर इसको पक्का कर लेंगे इस तरीके से। ये देखिए, हमने दोनों साइड आर्मोल पर हमने पट्टी लगा ली है। अब हमें इस तरीके से रखना है कुर्ती को। ये देखिए, अब हमें साइड की सिलाई लगानी है यहाँ पर और यहाँ पर साइड की सिलाई लगा लेंगे। तो फ्रेंड, हमने यहाँ दोनों साइड साइड की सिलाई लगा ली है। ये देखिए, अब हमें चाक दामन फोल्ड करना है इस तरह से।
तो जैसे नॉर्मल कुर्ती में करते हैं हम वैसे ही चाक दामन हमें मोड़ लेना है। ये देखिए इस तरीके से हमने चाक दामन फोल्ड कर लिया है। अब हम कुर्ती को सीधा कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से हमें कुर्ती तैयार कर लेनी है। नेक छोड़ देना है और हमें इसको साइड में रख देना है। अब हम नेट की कटिंग करेंगे। तो सबसे पहले नेट को भी हम डबल फोल्ड कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से नेट को भी हमने डबल फोल्ड कर दिया है। अब हमें इस तरीके से कुर्ती रखनी है जो हमने सिली थी, और जो नेक है तो सेम नेक हमको नेट पर भी कटिंग कर लेना है। इस तरह से। इस तरीके से हमें नेक कटिंग कर लेना है। अब हम इसको भी ओपन करेंगे इस तरह से। ओके, तो हम यहाँ दोनों साइड कंधियाँ जॉइन कर लेंगे। ये देखिए तो हम दोनों साइड कंधियाँ जॉइन कर लिए हमने, और हमने इस तरीके से ओपन करके रखना है। अब हम नेक पर लेस की डिज़ाइन करेंगे, ये बिल्कुल ऑप्शनल है। तो फ्रेंड वीडियो अच्छा लगे लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, बहुत मेहनत लगती है वीडियो बनाने में। और फ्रेंड्स चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करके जाइएगा। तो इस तरीके से यहाँ पर हमने लेस की डिज़ाइन बना ली है। इस तरीके से आपको रख कर सिलाई लगा लेनी है। ये देखिए हमने लेस की डिज़ाइन बना ली है। अब हमें इस तरीके की लेस लेनी है। ये देखिए रेसे वाली लेस है, ये आपको मार्केट में आसानी से मिल जाएगी। इस तरीके से आपको रखते हुए चारों तरफ ये लेस की डिज़ाइन कर लेनी है। इस तरीके से आपको लेस लगा लेना है चारों तरफ। ये देखिए इस साइड दोनों साइड में भी, और यहाँ पर दामन और चाक दोनों साइड में हमें लेस की डिज़ाइन कर लेनी है इस तरीके से। ये देखिए हमने लेस लगा ली है चारों ओर। इस तरीके से आपको लेस लगा लेनी है। अब हम इसको फिर से ओपन करके रखेंगे। इस तरीके से आपको रखना है। तो जो हमने कुर्ती सिली थी उसका नेक और इसका नेक हमें जोड़ते हुए आपस में सिलाई लगा लेनी है। इस तरीके से आपको कुर्ती रखनी है इस तरह से। ये देखिए इस तरह से रखनी है और आपको नेक में चारों ओर सिलाई लगानी है और इसको पलट लेना है।
ये देखिए हमें यहाँ पर सिलाई लगानी है किनारे किनारे। ये देखिए इस तरीके से हमने चारों ओर सिलाई लगा ली है नेक में। अब हम यहाँ पर छोटे छोटे कट्स लगा लेंगे जिससे हमारा पलटने में फिनिशिंग आए। इस तरीके से हम जब कुर्ती पलटेंगे तो नेक में फिनिशिंग आएगी। तो हम इसको सीधा कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमने इस तरीके से पलट कर सीधा कर लिया है। इस तरीके से आपको रख लेना है। अब हमें क्या करना है, ये जो साइड है हमें साइड पर सिलाई लगानी है ऊपर नेट पर। तो ये जो साइड है इस तरीके से सिलाई लगानी है कि साइड ना दबे और साइड से मिलाते हुए हमारी सिलाई लगे। तो सबसे पहले हम यहाँ 6 इंच पर निशान लगा ले रहे हैं। हमें 6 इंच नीचे से सिलाई शुरू करेंगे। ये देखिए यहाँ से हम निशान लगा लेंगे 10 इंच पर। तो हमें यहाँ से 10 इंच तक ही सिलाई लगानी है, बाकी नीचे ओपन रहेगा। यहाँ पर भी हम निशान लगा लेंगे। अब हम दोनों साइड हमने पिन अप कर लिया है ताकि जो हमारा कुर्ती है वो हमारे बीच सेंटर पे रहे। अब हम सिलाई लगा लेंगे साइडों की। सो फ्रेंड्स, हमने यहाँ पर साइडों में सिलाई लगा ली है। कुर्ती हमारी बिल्कुल रेडी हो गई है। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब ज़रूर करके जाइएगा और हमें कमेंट्स करके बताइएगा हमारा वीडियो आपको कैसा लगा।